अधरनिय दिदिवैनी तथा दाजवाई अरू गय को वैशाख बीश गते कोवीट मामारी को दोसर लहर का संबंदमा याँ अरुष्णगा संबाद गरे को थी कोवीट को यो लहर निकई शंक्रामक र बड़ी घातक रहे को एबं एशको रोग्थाम तथा नियंत्रण का लागी राज्य का सबई सम्मेंत्र परिचालिद गरिये को बताये को थी संक्रमण को स्यांगलो चुणाउन निशेद आदेशको पालाना गरन र मामारी नियंत्रण का लागी शरकारले चाले का कदम मा साथ दिन आग्रह गरेकु थियें तिये सेता का 25 दिन आमरा लागी निकई कोष्ट कर रहे ए सब्दिमा थब 2 लाख बेक्टी शंक्रमित हुन भायो 3000 बंदा बड़िले जियान गुमा उन भायो अक्षिजन रज सईय वेवस्थापन का लागी यो समय निकई चुनावती पुर्णर आयो लिक्वीड अक्षिजन आयात मा समस्या पैदा बायो अक्षिजन सिलिंडर को अभाब खड़ क्यो समाधान का लागी हामिले सम्पुर्ण सक्ति केंदर्द गरें तेसले गर्दावईले इस्तितिमा शुदार आये को सा बार्द बाड़ लिक्वीड अक्षिजन को नियमित रथप मात्रा आपुर्ति हुना थाले को सा अन्ने उद्योग मा रहे का हजारों अक्षिजन सिलिंडर शंकलन गरी अस्पताल अरुमा पठाईये को सा अक्षिजन प्लांट हरु लाई पूर्ण चेमतामा संचालन गरीए को सा अक्षिजन उद्योग लाई बिद्ध मौशुल छुट दिने बेवस्ता गरीए को सा नागरीको जिवन रक्षया का लागी बिदेश वाट एरलिफ्ट गरेर समेथ सिलिंडर लेए को छा अस्पताल हरुमा अक्षिजन प्लांट जडान गरन पर्याफ्त रकम पठाईये को छा मित्रास्ट्र हरुको स्रयोग मा उल्लेख्य संख्या मा बेंटिलेटर रख्षिजन गंसेंटेटर लगायत स्वास्त सामगरी बेतरिये का सा गोविट विरुद्धको आमरो लडाई मा महत्तुपुर्ण स्रयोग गरने बारत, चीन, रव एसका सिच्वान तथा तिबद प्रांथिय सरकार हरु अमेरिका, इस्पेन, बेलायत, जापान, अस्ट्रेलिया, स्विजर्लेंड, जर्मनी, थाइलेंड, शिंगापूर, नियोजिलेंड, फेनलेंड लगायत, मित्राष्ट्र परति, मित्राष्ट्र हरुपरतियामी आबारिशं चिनिया रेडक्रस, तेमासेक, फाउंडेशन, सिंगापूर, डाइरेक्ट रिलिफ अमेरिका, रुएल थाइ, मोनास्ट्री लगायत, परफ़कारिशन अस्तवाट पनी, स्वायव प्राप्त बायकुशा आफनो गांसका टायर अक्सिजन सिलिंडर पठाउने, खाडी छेत्रमा कारीरत नेपाली स्रमिक प्रति, शम्मान बेक्ट गर्ण चाहाँचू गईर आवाशिय नेपाली संग र देश का उद्धेमी, बेवशाई र समास्येवी लगायत, शवाई स्वायोगियरू तन्यबाद का पात्रवनों चाहा COVID-19 जस्तो ठूलो मामारी को सामना गर्न एकिक्रित, समन्वायत्मक र समक्र राष्टर रणनेती आवस्यक पर्दशा एसे ही खांस्यलाई पूर्ति गर्न COVID-19 संकट बेवस्थापन अध्यादेश 2088 जारी गरिये कुछ एस बाट राज्ये को संपुर्ण सक्ती COVID-19 विरुद्ध परिचालित गर्ने बाटो सहज भाय कुछ अध्यादेश को बेवस्था बमजें परदान मंत्रिको अध्यक्षितामा निर्देशक्षमिती र एस मात हत 24 गंटा खटिने गरी COVID-19 संकट बेवस्थापन के अंधर इस्थापना भाय कुछ बीर अस्पताल लाई COVID-19 unified के अंधरी अस्पताल तो किये कुछ यहां बाट COVID-19 विरामी अरुले इस्क्रीनिंग, टाइगनोस्टिक उपचार अन्यश्यवा पाउन होने च बीर अस्पताल ले जुन्शुके अस्पताल समस्थान र मेडिकल कलेज अरुलाई COVID-19 को उपचार मा समन्यात्मक डंगले परिचालन गरने च आवशिकता अनुशार स्वास्थ संकटकाल लगाउन शकीने वेवस्ता गरिये कुछ COVID-19 विरामी अस्पताल अरुलाई शुचिक्रित भाय का सन्ग COVID-19 को निशुल को उपचार का लागी 45 नीजी अस्पताल समस्थान गरिये कुछ महामारी शुरुवाय को एक वर्षको अगदिमा बेंटिलेटर को संख्या 370 वाट 940 ICU बेट 2600 वाट 3000 पुर्याई ये कुछ अस्पताल मा 283 अई डिपेंदेंशी यूनिट थप बाय का सन्ग 900 अक्सिंजन कंसेंट्रेटर थप ये का सन्ग चित्य एक्सई असी वेंटिलेटर 630 ICU 1400 SDU र उन्नाइश अक्सिजन प्लांट थपिनेशन गोविट महामारी माथी निनाइक विजय का लागी खोप अनिवारियो सा आलशम्मा आमिलाय अनुदान बाट प्राप्त 32,28,000 डोज र खरिद बाट उपलब्द 10,000 डोज बाट खोप अभियान अगाडी बढायका सो पहिलो मात्रा खोप लगायका नागरी करुका लागी, दोसरो मात्रा को ब्यवस्ता जसरीपनी गरेने कुरामा निश्चिन तरावन आगरा गर्दशु। थब खोपको बेवस्ता गरेर शवय बयस्क नागरिक लाई खोप लगाईने र मामारी लाई नियंत्रण गरी छाडने विश्वास दिलामन चाहाँचु। कोरणा मामारी को आकर्मन बाट विकसित र विकासिल शंपन्न र साधन सुरत भेहिन ठूला रसाना कुने पनि देश माचन सक्याँच। तर विकासिल देशरु माथी यसको मार बड़ी परेकोच। दिगो विकास लक्षे आसिल गरने उनी अरुको प्रयास लाई मामारी ले जने चुनवती खड़ा गरेकोच। खोप लगायत अत्यावसिक जीवन रक्षे काउसदी अरुको अभाव होंदै जादा विकासिल देश अरु जने पचाडी परदैशन। आज खोप को अश्मान वित्रन विश्यव्याफी बौस को विशय वने कोच। तिसेले मामारी बिरुद्ध को विश्यव्याफी स्वाकारे मां मपुन जोड़ देन चाहांचु। जी शाथ रजी बीज अर्था जी शेवन रजी ट्वांटी लगायत बिकसित मुलगरुली अंतराष्टिय उत्तरदाइत तो बहन गरन आवशिक्षा। शवई शुरक्षित नहोदा सम्मा आमी कोई पनी शुरक्षितों सक्दैनों भन्ने एथार्थ लाई मनन गरन शवई शंग आग्राव गरन चाहांचु। एश लणाई को अगर मोर्चामा चिकित सक्दैनों स्वास्त कर्मी शुरक्षित कर्मी चालक तथा शफाई कर्मी रह निजामती शेवा का राष्ट शेवक अरू उनोंच। तीने ही तहमा निर्वाची जन परदेन दी हरू र देश वरी नहीं स्वायम सेवी हरू परिचालित उनोंच। आपनो निजी जिवन र पारिवारिक जिम्मेवारी लाई समेत पंचायर शंक्रमीत हरू को उप्चार र वेवस्तापन मा अहरात्र खटने वहारू आमिशवाई का आदर र सम्मान का हगदार होनाँच। महामारी बिरुद्ध लड़ी रहेका जनसक्तिको शुरक्षया मा सरकारले उनेक उसर बांकी राखते न। अगर पंक्तिमा रहेका चिकेचक स्वास्ता कर्मी र अन्ने तो का कामदार तथा राष्ट शेवक कर्म चारी माथी कुनैपनी बाहाना मा हुने भावतिक वा कुनैपनी प्रकार को आक्रमन लाई duty मा रहेका सुरक्षिय कर्म माथी कर्मी माथी भयको आकर्मन सरानाई दन्डनिय मानी नेश अस्पदाल मा उपचार गराई रहनु भयका र गर्माई आइसोलेशन मा बशी श्वास्तलाब गरी रहनु भयका 1,00446 दिदिवैनी तथा दाजबाई अरुको शिग्र श्वास्तलाब को कामना गर्दाशू 6,91 एकाउन नागरी कर्वको नेदन परती गईरो दुखा वेक्त गर्दै शोका कोल परिवर्जन मा आर्देक समवेद्ना प्रकड़ गर्दाशू कोवीड संग मुकाबला गरना जीवन पहिला हमर नितियो जनता को जीमन रक्षा सरकार को प्रमुख दाई तो आमिलाई थाई चा मामारी नियंत्रण को पहिलो र प्रभावकारी उपाय वने को इसको रोख थामो मामारी पहिलीन न दिनो हो एसका लागी जन स्वास्त का माब्दंड अरुको कडाई का साथ पालना गरना पुना शबय दिदिवाईनी तथा दाजवाई अरुमा हाद्दिक आगर गर्दशू अईले लागू गरियेका निशेत्र अन्ने उपाय अरु जनता को जीमन रक्षा कै लागियों जीविका अर्थ तंत्र गुरक्षा को दाईत्तो प्रतिपने सरकार उत्तिके सचेत्रहेको विश्वास दिलाउम चाहांचू आध्रनी दिदिवाईनी तथा दाजवाई अरु राजनितिक इस्थाईत्तो सुनिशित गर्ने लोक तंत्रलाई शुद्रिट गर्ने रा हाम्रो शंपुर्ण उर्जा सामाजिक आर्थिक रुपांतरन रा संब्रिद्धिका लागि एकाग्र रुपमा केंद्रिद गर्ने प्रयास्मा पठक पठक अवरोथ सिर्दना भायकाचू शिमेद बेक्ती हरुका मात्व कामशा कुन्ठा रा स्वार्थ का लागि परतिनिशवा लाई अकर मन्ने बनाउं दै लगिये पसी गता पुष्मा परतिनिशवा भिगटन को निणाय गरिये को थियो तर शर्वच्य अदालत ले परतिनिशवा पुष्मा श्टापना गरिने निणाय गरियो उक्ता फईशला को सम्मान गर दै तेसलाई कारे निण गरियो एश अबदीमा आमरा प्रयास परतिनिशवा लाई पूर्णा अबदी संचालन गरने र एश इवेत्रवाट राधनितिक स्थाइत्तो खोजने कुरामाने केंदरित रहो तर तीन महिना को अनुबबले पुना इस्ताफित परतिनिशवा ले राधनितिक स्थाइत्तो मा अप्यक्षित योगदान गरने नसके को एथार्था इस पोष्ट पार्दसर महिले गोयखो वैशके 27 गते परतिनिशवा समक्षे विश्वास को मत का लागी प्रस्ताफ पेस गरे स्थनमा महिले परतिनिशवा लाई पूर्ण कारेकाल संचालन गरन रए यसलाई काम काजी बनाउन का लागी किता आफुलाई विश्वास को मत दिन की श्वस्त एवं संवाइदानिक प्रक्रिया बमोजें बैकल्पिक सर्कार दिना आग्रादरे मेरो प्रस्ताब मेरो प्रस्ताब अनु सार्को सर्कार गलसां का लागी सदन्मा मैले परतिनिशावालाई पूर्ण कारेकाल संचालन करना र एसलाई कामकाजी बनावना कालागी किता आपलाई विश्वास को मद दिन कि श्वस्त एबं सम्भाईदानिक प्रक्विया बमजिम बैकल्पीक सरकार दिन आग्रा गरे मेरो प्रस्ताव अस्पलवायो सम्भाईदान को धारा चैतर को उपधारा दोई अनुशार को सरकार गठन का लागी सम्माननिय राष्टपतिले दिन वायको समाय पनी त्यत्तिके वेतिद वायो एसरी परतिनिशावा न सरकार लाई विश्वास को मत परदान गरने नत बैकल्पिक सरकार नहीं दिन शक्ने गरी अकरमने तामा फ्ष्वास को प्रस्ताव मा मत दान हुदा का बखत को परिस्तितिमा तात्विक परिवर्तन आयको मेले पाई न मेले पुना विश्वास को मत पाऊना सक्ने बरपरदो आधार पनी देखिना समसाद मा सरकार को बार्शिक नेती र कारेक्रम तथा बजेट प्रस्तुत करने समय नजी काई सगे को परिस्तितिमा राजनितिक अन्योल काईम राखनू उचित हुदाई न थियो एसाई प्रिश्वाइमा मेले गवाई को जेश्वागते मार्ग प्रस्श्त गरदे सम्मिदान को धारा चयतर को उपधारा पांच अनुशार को सरकार बनावने प्रक्रिया सुरुगर्न सम्माननिय राष्टपते जीव समक्षय सिफारिस करें यो कदम मुलुक लाई राजनेतिक अन्योल बाटर सकिसम्मा छीटों मुक्त गरने उदेश्वाट प्रेर्थियो एसे बीच जन्ता समाजवादी पार्टिले मलाई प्रदान मंत्रीमा समर्थन गरने संस्तागत निड़ायको पत्र अस्तांतरन गरे पर्दान मंत्री का लागी दावी प्रस्तुत करें दावी गर्दा को समय सम्मा मेरू पक्षिमा नेकप एमाले का 121 र जन्ता समाजवादी पार्टिका बत्ती सामसदर को समर्थन इस प्रस्ततियो तर एस बीच मा जे जस्ता गटनार प्रभिर्ती देखा परे तिनले नेपाली राजनेति लाई पसी सम्मा प्रदुशित गराई रहने सन हामिले अवलमन गरेको बहुदलिय प्रडाली का सिद्धान्त सम्सदिय मुल्ले मान्नेता एबं पार्टिर सम्सदिय दल का संस्तागत निणाय लाई धर्जी उडाउ दे नेकपा एमाले रा जन्ता समाजवादी पार्टि का केई शाम्सदरुले नेपाली कांगरेस का नेतालाई प्रदानमत्री बनाऊना हस्ताख्षिर गर्नुगयों नेकपा एमाले रा जन्ता समाजवादी पार्टिले तेस्तो अस्ताख्षिर लाई मान्नेता नदिन र एस्ता गदिविदी कारवाई को विशाय वन्ने जानकारी पत्र मार्फत ततकाल राष्ट्रपतिको कारे लाई लाई गराई बहुद अलिये प्रणाली विपरित का तेस्ता हस्ताख्षिर लाई आदार बनाएर माननीय शिर्वादुर देववाजी लाई प्रदानमंद्री नियुक्त गर्ने सम्भावनात थिया न नही तर ती हस्ताख्षिर हरुका कारण प्रदानमंद्री मा मेरो दावी पनी निरि सम्माननीय राष्टपति बाड़ दुवई दाविलाई खारेज गरने निड़ाय भयो तेस्पषिने शम्मिधान को धारा चयत्तर साथ बमजिम परतिन्दी सबाव बिगटन गरी नया निर्बाचन मा जाने शम्माईदानिक बाद्यतागो इस्तितिमा मुलुक्पुगे को सम्मिधान को इस्पष्ट विवस्ता रशर्वर्च अदालत को फागुन एगारेको अथवा गता फागुन एगार गतेको फईश्लामा बनियेका सरकार गठन का सवय बिकलप अरुको प्रक्रिया पूरा वैशके पसी वैको परतिन्दी सबाव बिगटन पसी आज राजनित अश्रम्सदियर अलोक तांत्रिक गतिविदियरू देखा परेकाशन ती बीडम बना पुल्णाशन द्यार चाल को निर्वाचन बाट गठित परतिन्दी सबा ततकालीन सत्तारुड पाल्टी मां देखा परेका इस्ताई बिक्रित अभ्यास का कारण बिगटन बाएको तिय अचों वर्षसम्मा जाली लायो तेस बिक्रितिले ततकालीन सरकार रुलाई मात्र अफ्थार पारेन बहुदलिय सासन प्रणाली प्रतिनी जन्तामा नईराशिता र बित्रिष्ना पईदागर्न बमिकाखेलू दोल अरुमा स्वार्थजन्य विवाजन दोल अरुबिज सि दुवई कोण बाट हमलाक्या लागी आधार बनेगो थियो। 20 बर्ष पचिपनी नेपाली राजनितिमा इनेई प्रविर्ति दोरेनू दुखात रद्रवागी प्रणाशा। आमीले अबलमन गरेको शासन प्रणाली, जनता को परतिस्परदातमक बहुदलिये लोकतांत्रिक शासन प्रणाली हो। एस प्रणाली का आधारे इस्तमब राधनेतिक पाटियरू, लोकतांत्रिक पाटियरू कमजर होदा, कोशरी मुलुक। हिम्षा को दुष्चक्र मा फश्टु रायशर ताना साई शासन का लागी बाट खुल्द रायशर बनने निकट अतित को अनुवब लाई आमिले एती चाड़ाई बिरिशन शक्षूुरा पाटि हरु सत्ता मा जानू या विपक्षिमा बस्नू विष्टारित होनू आ शंकुचन मा पर्नू लोगतंत्रमा शामान्ने विश्टा को लागी अन्ने पाटि हरुमा विवाजन विग्रहर विकृति हरु पईदागर्नू एवं तेसकाई बल्मा आफुशभल बायको ब्रह पालनो आत्मरती मात्रें। बहुदलिये प्रणालीमा देखापर्न लागेको निर्धलिये च्वरित्र ख्यालशट्टा को विश्टा को विश्टा को विश्टाइ होय न। अज़े यस्तो विकृति को अउचित्ति एवं बैत्ता कायम गर्न भईर एका प्रयास्त सामान्न लोगतंत्र का लागी आपनो जीवन को आदास अताब्दी वन्दा बड़ी खर्चे को रा पंचायती जेल मा 14 वर्षे विताये को मेरा लागी शत्तामा रहनू या नहरनू प्रमुग विशाय हुदे होई नुद्धाली वेवस्ता आईशके पसी पनी परती पक्षे का रूप सर्क्मा दसकों ब्यतित गरेको लोगतंत्रिक शकती हरुकई दमन जेलेको now the spectrum is the शाद्धेत राष्ट्रियता को संबर्धन्र सार्भम सत्ता को रक्षयाओ, राष्ट्रिय अस्मितार स्वाविमान को संबर्चनो, लोग तंतर को सुद्रिडिकरन गर्दई, जन्ता को जिवन मा अनिवाद गर्णो, ये सलाई राजनितिक अधिकार को दायर वाट माथी उठा मानविये आकेंग्सा को समस्टी का रूप मा विकसित गर्णो, अधिकार को प्राप्ति अफ्षर मा पहुँच, शामाजिक नियाए रशमान्ता को प्रत्या भोतिये बं, शम्मांद र सुरक्षया को सुनिश्चिता भाय को समाज निर्माण गर्णो, इसके लागिये हमरा प्रयास केंदरिच्छन, आजको मुख्य चिंता अलोक तांत्रिक नैतिक मुल्यहिन र विक्रित अभ्यास जांगी दई गये रहन, लोक तांत्रिक गर्ण तंत्र परतिको जनविश्वास ने गुमला की बनने हो, जनविश्वास गुमे को प्रणाली फेरी जोखिमा परला क प्रतिक पन्यों, ताजा जनादिश्म जानू परतिकरमन होईन, जनता लाई दल हरुले मुल्यांकन को मौका दिनू, र आवदिक निर्वास नमार्फत जनताले विश्वास गरे को दललाई सरकार चलाउन, जनादेश प्राप्त होनू लोक तंत्र को विश्वेस्था, निर जनता प्रति अविश्वास गरनू, निर्वाचन निश्पक्षेर सोच्छा होने कुरामा मौले बारंबार जोड दियेको छू, परिणामलाई दियानमार आखेर होईन, लोक तांत्रिक प्रणाली र पद्धतिलाई दियानमार आखेर, निर्वाचन संपन्न करिने छू, मन पुरी अबदी चलो स्वन्नेमा कुनाई कताई कसर बांकी नराखी प्रयास गरेकों, तर मेरो प्रयास लाई शफलोना दियेन, उनात प्रतिनी सभाप पुरा अबदी चलनो, या सरकारले जेन तेन पांच बर्सर कालेकार पुरा गरनो, मात्रे राजनितिक इस्थाईत्यो क का लागी परयाप्त हों देन। राजनितिक इस्थाईत्यो को मूल पक्षे, नितिगत, संगती, निणयेको निरंतरतार कारणियन को सुनिश्चित्ताओ, राजनितिक इस्थाईत्यो को केंद्रविंदू, राष्ट्रार जनता को हीत को सम्रच्छेन रसंबर दनो, आमी जन राजनितिक इस्थाईत्यो का पक्षे मां शों। पार्टी एकता को रक्ष्या का लागी, आमरत तर्फ बात गरिये का अथक प्रयास सार्वजानिक नहीं शन। नेपाल कॉम्निश्च पार्टी नेकपा को एकता खायम गरना अंतिम समय समपनी प्रयत्न गरिये कही हो। अस्थिर्टा सिर्जना का लागी, श्वार्थकेंद्रित गठ्वंदन नवने को भई, र माधिवेशन बाट निर्वाचित अद्देख्यलाई गेराबंदी बाट अहटाउने दुरासाय नवने को भई, केतिन जेल एकता माधिवेशन शंपन नवने रगु नेत्रतो अस् भई शकेको होने थियो, भागोन 23 गतेको फईसलाब पची पनी, एकता जोगावन शकीन सगी वनेर माईले आफईले पवाल गरेगों, तर मेरो प्रयास लाई कति पहले मजाक को भिशाय बनावने बाट, इतियास ले एसको उचीत हिसाब किताब गर लाने, नेकपा लाई ए अपना विवाजन कारी गतिविदी परती, रती भर गलती बोद देखियें, उल्टाई एकी करण को रक्षा, र नेतरतो को पक्षिमा उविनवायका साथियर लाई पंचाउने, कुरामा मात्र वाहार को प्रयाच केंदरितर, फेरी पनी पाटिलाई गुट अरुको सन्युक पाटि का आधिकारिक उमेद्वार लाई हराउना विपक्षी संग शांठ गाट गरने, शाजा उमेद्वार का नावमा भागी उठाउने, जस्ता कामरु गरिये का साथियर अफनो पाटिय अद्देख्षे, सम्षदिय दलको नेतार परदान मंत्री लाई हटाउना, कोईल आले अक्षेप, अपमान र पीडा, बेवरे रपनी, निरंतर प्रयत नसिये छो, बोलिका दिन मामानी रही राने छो, पर्तिकुल परिष्थिदिमा, आंदोलनको रक्ष्या का लागी देरता प्रवग उभीने सवय नेता कारे करता हरू, समर्थक्षुबस्चिन्त गेवं आम जनतामा दन्यबाद ल्यापन गान चाहांचु, आधरने दिदिमाइनित था दाजवाई अरू, अनेकव पर्तिकुलता का बीच्मा पनी बिगत तीन वर्षमा, नेपालले उल्लेख्य प्रगती हासिल गरे कोच, सम्मिधान कारेनें, रशंगियता को शुद्रिडिकरन, आर्थिक ब्रद्धी, राजनितिक मात्तो का पुर्वादार को विकास, सामाजिक नियायर सुरक्षा, राष्टियता को सम्मर्धनेवं, अनुशासन, सुशासन का चेत्रमा आमरायोजना वद्ध प्रयासरु को पर्तिफल देखिन थाले कोचु, सम्मिधान पुर्ण कारेन शंगिये प्रणाली शंस्तागत्र क्रियासिल भायकोचा। शंगिये प्रणाली शंस्तागत्र क्रियासिल भायकोचा। राटमा अग्रसर शंगिये प्रणाली शंस्तागत्र क्रियासिल भायकोचा। येश अवदीमा 330 MW विद्धुत उत्पादन थप बायको छवने येश य आर्थिक वर्षवित्र थप 500 MW विद्धुत उत्पादन हो दैशा। लोट शेडिंग को अंत्य पर्याफ्थ विद्धुत आपुर्तीर अतिरिक्त विद्धुत को वाय वेपार शुरुवायको छव। बाय लगानी बड़ी रायको छव। तीन वर्षको अवदीमा नेपालीको अउशत प्रतिवेक्ति आये 25% ले ब्रद्धि वायको छव। मानव विकास शुच अगांकमा पांस पर्दिशत मिंदुको शुधारवायको छव। कोवीड उन्ना इसको मां अमारीका बीच्पनी निरपेक्षे गरिवी मां उल्लेक्य ब्रिद्धि वुन पायको छव। रणनितिक पुरवाधार अरुको छव्यत्रमा इतिया आश्माई देरी उपलवदी आसिलवायकासन। सड़क मोटर जोलूंगे पुल्व तो इन विस्थाफन लगायत। छव्यत्रमा बैरायका प्रगति बारे एश अगिने प्रस्तुत थेंक मा दोर्यावन चान। कुल रणनितिक सड़क मद्दे 70 दसमलब एक परतिसत सड़क बिगत तीन वर्ष मा मात्र निर्माणवायकासन। तीन वर्ष मा संपन्न गरने गरी एक सवय पशेठी ओटी निर्वाचन चेत्रमा एक एक रणनितिक सड़क र इस्तानी अत्व हरुलाई एक आपश्मा जोडने र सवय इस्तानी अत्व का केंद्र देखी प्रदेश राजदानी जोडने सड़क को निर्माण शुरुवायक शबय पालिका र चेत्र हरुमा इनको दुर्गामी शखरात्मक प्रवाब परनेशा। तीब्र रुपमा निर्माण वाईरयको काटवांड उतराय दुरुत मार्गले केई वर्ष वित्रै परणाम देनेशा। विश्तार वाईरयको पुर्वापशिम राजमार्ग, निर्म पुर्ण खंडर संपन्न वाईशंगाई तरायमा विकास का सम्मावना थप्पिये काशन। बायरावार पोखरामा निर्माण संपन्न हुने चलनमा पुगे का उंतराष्टिय विमानस्तल अरुले परेटन परवदनमा उल्लेख्य योगदान गरनेशन। गोदावरीमा ती पुर्ण निर्माण का लागी बोलपत्र आवानबाय कोशन। चीर प्रतिक्षित मेलमची को पानी काठवांडुमा अवत्रन संगई काठवांडु वाशी का पानी को तिर्खा मेट्टिये कोशन। छिट्टै यांगरी र लार्के को पानी मेलमची मा शामिल गरेर खाने प पानी को समयश्याको दीगो समाधान गरने प्रयास अगाडी बड़े कोछा। सम परदेश्रा इस्तानियत्ता को समन्य बाट कूल जन्संख्याको बयानवे परदेशतलाई आधारबुद खाने पानी शुविदा उपलब्दगरावन शफल बयाकाश। बेरी ववयवही दाइवर्शन को सुरंको काम समपन्य ववयर शिचाई पुरवाधार का काम शुरुवदार का सुन्कोशी मरिन आइवर्शन को काम duduya गेम चेंजर पर योज जनाले, तराई वाशी अरुका बर्शों पुराना सब्नालाई पुरा गरदाई, हामिलाई खाद्यान नर्मा आत्मनेर्वर बनावना योगदान गरनेशन। भूकम्प पशी को पुननिमान लाई, हामिले उधारणी रूप मा संपन्न गरेगाश। भूकम्प का कारण बेघर बार बनेका आतलाग बना बड़ी परिवार शुरक्षित गरमा फर्किना थालन वाई कुछ। बिद्यालाई बावन श्वास्त संस्ता हरूर सरकारी कारले हरूको पुननिमान तीब्र रफ्तार मा गाड़ी पड़ेगोश। आमरो पुननिमान सामर्थिको फर्तिक वनेर दरारा रानी पोखरी र दरवार आईश्कोल आदी राददानिका मुटमा इस्ताबित वायकाश। बव्वे रुपमा शंपन्न वायको दस्चिन एसियाली खेलकुदमा नेपाल को उतक्रिष्ट परदर्शन करेकोश। त्रिदेशिया फुडवल क्रिकेट हरुमा पनी नेपाल को परदर्शन उधारनिय रायकोश। अरेक नेपाली बेवस्तित ओत वायको शुरक्षित गर्मा बश्न पाउन पर्चवनने शरकार को प्रतिवदता अनुरुक। तीन वर्षको अवधिमा 13,000 बंदा बड़ी जंता आवास नेमाणवायकाश। 17,000 फुष्ट था खरकाचाना जस्ता पादाले परतिश्थापन गरियेकाश। कशेली पनी शड़कमा जिब्मन गुजारगर्न नपरश बनने उधेशले। शड़क मानव रहित सार रवष्टिको अवधारना कारनेन मा लेगेगोच। चक्रवा तथवा टोर्नार्डु बाट गरवार बीन बनन पुगेका नागरी गरुका लागी छोट्र समय मैं 1879 शुरक्षित गरनेन माणगरेर अस्तांतरन गरियेगोच। बाडी, पैरो, डुबान, आगलागी, चट्यांग, आधिवाट, गरवार बीन उनपुगेका नागरिकलाई शुरक्षित आवाश उबलवद गरावनी प्रक्रिया शुरुवाएकोच। शुकमभाशी समस्या रवववस्तित बशवाश कु समस्या समाधान गरन उच्चाहिस्तरीय आयोग गठन गरी कारिये प्रारंब गरियेकोच। सरकारी सार्वजनिक रगुठी जग्गा को एथार्थ अवस्ता पैचान गरी प्रतिवेदन पेशगर्ण गठित कारेदल को प्रतिवेदन प्राप्तवाएकोच। 200 हेक्टर अतिक्रमित सरकारी जग्गा फिरता लेएकोच। मुलुक प्रमुक पशिपजी जणने पदार्थमा आत्मनेरवर्वाएकोच। प्रमुक खाद्यन वालिको उत्पादन में 11 प्रतिशतले बिर्दिवाएकोच। क्रिशक शुचिकरन अभियान सुरुगरियेकोच। तीन वर्षको अबदीमा थप 30,000 हेक्टर जमिनमा शिचाईशुविदा पुर्याईएकोच। देश वित्रई राशायनिक मलकारखाना इस्ताबना गरने प्रक्रिया अगाडी बड़ेकोच। माठोको गुणस्तरको डिजिटल परिश्चेन सुरुगरियेकोच। मेरो कित्ता नामक एफ्सकारणे मा आयस न गई। नागरी करूले आफनों जग्गाखो कित्ता नम्मर साहित को नक्षा आफईले हेर नरा छापन संक्न वेवर्षता पायकोच। एसे आर्थिक बर्षमा छवटा नया अउद्युगिक। एसे आर्थिक बर्षमा चवटा नया अउद्युगिक छेत्र को निर्माण सुरुवाएगोच। इस्तानिये तवमाच चवट्तर अउद्युगिक ग्राम गोष्णा भई काम थालियेगोच। अंतराष्टी वेपार बिर्दी का लागी भारत बांगलादेश अमेरिका और भोटाम संगा बानिजी बारता शंपन्न वायकाच। तीन वर्षको अबदिमा चववर्षबंदा माथी उमेर समोह कु शाक्सिर्दा दर 7% बिंदुली बढ़ेकोच। शर्दर भर्णादर 86% बढ़ेकोच। कुल 484 प्राविदिक दार का विद्याले इस्तापना बायकाच। मने 532 सामदाइक विद्याले अरुमा प्राविदिक शिक्षया उपलब्द बायकोच। देश वरका 333 इस्तानिय ताव मा प्राविदिक सिख्षया तथा वेवसाइक तालिब केंद्र को पहुँच पुगेगुशा एक वर्ष को अबदी मा बिविन्न अस्पताल अरुमा 7,645 साई थब बाये गाशान सबय इस्तानिय ताव मा आधारवुथ अस्पताल इस्तावनागर निलक्षे अनुरुप 396 इस्तानिय ताव मा निर्माड कारिय शुरु गरिये गुशा एक वर्ष अगयाडी कोबीड लगायत के जटिल परिक्षण शोदेश मा हुना नसकने अवस्ताराय को महाल शोदेश में सताशी प्रयोक्षालामा कोबीड उनाइसको परिक्षण उने गरेगुशा कडा रोग लागे का कुल 38,999 जानलाई निशुलक स्वास्ते उप्षार गरिये गुशा पचतर जिल्लामा स्वास्तवीमा कारिक्रम विस्तार गरिये गुशा सब्सेटो परिक्यमा 32,99,99 जानलाई नागरिक आबदन वास्तार गरिये गुशा जो खिम मा परेका 150 वन्ना बड़ी शुदकेरी को हवाई उद्दार गरियेगोच, महिला विरुद्ध हुने हिम्सालाई, दंडित गर्र, एशिट अफ्राद्र, वलतकार नेंत्रन संबंदी कडा कानुनी वेवस्ता गरियेगोच, सार्वजनिक तथा नीजी चेत्रबाट प्रवागरिने सेवालाई, चीटो शरितो शर्वशुलब, पाउच योग्यर, प्रविदी मैत्री वनावनिगरी नागरिके संचालन मा लाई येगोच, सरकारी राजस्षो विद्वतिय माध्यम बाट संखलन हुने वेवस्ता मिलाई येगोच, हाल सम्म, चाउद जिल्लामा 28 लाख राष्टिय परिजय पत्र वित्रण गरियेगोच, शवई जिल्लामा 4G स्वाइद को इंटरन सेवा विस्तार वाई गोच, नेपाल को अंतराष्ट्रिय संबंध मा उल्लेक्य विस्तार वाई गोच, अभुद्पुर्व राष्ट्रिय स्वामतिका साथ लिंपियादुरा, कालापानी र लिपुलेक समाविश्गरी नेपाल को नया राजनिम्तिक नक्षा जारी गरियेगोच, आल सम्मा 170 मुलुक्षंग कुर्ट्नितिक संबंध विस्तार वाई कोच, बर्चुल माध्यम्बाटव चस्तरिय बार्था था सम्मादरू निरंतर जारी शन्, पर्तिवा प्राप्तिकेंद्र अर्थाथ बेन ग्रिन सेंटरू संचालनमा आय कोच, आधरणी दिदिवाई नित्ता दाजबाई अरू, आमरा सवैक आमरा योजन आरू, शम्मृद्ध नेपाल सुखी नेपालीको राश्ट्रे आकेंग सा पूरा गर्ने तर्फ केंद्रेच्छन। परिपुर्ण लोक्तंत्र आमरों मान्नेत्ता चा। शम्मृद्ध सहित्को स्वैक नियायरा स्वैक नियाय शोितिवाई वर्ष हbre्ष को नियृवाचन। इनियृवाचन अरू, आमरों शंगिय लोक्तंतर गणतंत्रलाई शुदय बनावने शुम। जनतामा अईले देखा परेको छेनिक निराशा को अंते गरनेशा। शम्रित नेपाल का लागी हमरो प्राथमिकता। क्रिशिको आदुनिक करण तथा वेवसाई करण गरने यसलाई उद्योग तथा सेवासंग समन्नोय गरिरा गाडिपावने हुनेशा। पुर्वादार फराकिलोग उनस्तरिय आकर्षक दीग तथा नमीन हुनेशा। यातायात पुर्वादार मा सड़क रेल तथा अवाई राजमारग को समन्नोय अत्म गरूपमा विकाश विस्तार शुदरिश गरन गरिनेशा। कोनेक्टिवेटिमा डिजितालाइजाशन प्लेटफर्म थाप गरिनेशा। येश भाट उनलाइन शेवा मारफत शेवा ग्राईलाई। शेवा प्रदायक्संग बाथिक गुरुपमा गरनुपरने गल्पत्ति वाड़ जोगाईनेशा। डिजिटल नेपाल प्लेटफर्म ले शिक्षार शंचार मात्रे होईना। कृषी उद्योक्षी चाई उर्जा यातायात परेटन स्वास्त श्रम सुरक्षा लगायत। नागरिशन शंबंदे सवय आया मरुलाई समेटनेशा। शंबत् वनेको विक्रम संबत् एककाई से सम्मको देरेकर कालीन सोच अनुरूप। शबय क्रियाकला बरू निर्देशित मुनेशा। अतिकम विकसित राष्टबाट विकासिल राष्टमा इस्तर्मनत्य उदा पर्नशक्मेप्रवा विस्लेशन गरी। आवशेक रड़नती एवं कारियोजना तर्जुमा गरी कारियन गरीनेशा। दीगो विकास लक्ष्य आसिल गर्ने विशेलाई अमेशा ध्यानमा राखिनेशा। कोवीड मामारीले आमरो विकास यात्रालाई अवरुद्ध गर्न नपावस वन्ने कुरामा सज़क्ता अपनाईनेशा। विरासद मा प्राप्त सबै अधुरा अपुरा परियोजनाहरू शंपन्न गर्नी कारियलाई प्राथमिक्तामा राखिनेशा। पूरा हुना नसकनले या मोत्यो गमाय का परिज़नारुको पुरणविलकन गरी आवसेकनिवाश्या ब्यापार्स अंतुलन काईम गरने नितिया अंतर्गत रहे रह शोवित्य पुर्ण व्यापार सुविदा को पुर्ण उपयोग, व्यापार तथा पारवन संबंधी संदी सम्झाउता पुर्णराबुलकन नेपाली उत्पादन को वजार पंच ब्रिद्धिगर्न थप मुलुक्षण व्यपार सम्जवता शार्वजनिक निजी व्यवसाय संबाद मन्च लाई कारे मुलक बनाउनेर नेपाली उत्पादन लाई अबांचित प्रतिश्पर्दावाट जगाउने बेवस्ता मिलाईनेचा खानी अरुको पैचान उत्खनन उत्खनन प्रशोधन र प्रयोग लाई तिब्र पारिनेचा जन्शक्तिको विकास आमरो नितिको केंद्रवाग मार आनेचा उपलवत जन्शक्ति लाई दक्षे बनाउने आवशेक नया जन्शक्ति प्राप्त गरना नया तालिम प्रशिशन शात्रविर्थी र प्रस्वान प्रधान गरिनेचा अंद जब अथवा कारेश्यत्र में तालिम बाट शेमता अविवर्दी गरने र अदेन रत विद्यार्थे अरुलाई इंटन्सिप्षेवा मारफत बविश्यको श्रम बजार पड़ती जानकार गराउने जानकार बनाउने विदी अपनाई निशा हजारों को संख्या मां अवश्यक प्राविदिक जनसक्ती तयार गरने एमां प्राविदिकर आम शिक्ष्या बेज अनपात्मा शंतुलन कायम गरिने छा कुने बालबाली का बिद्याले वाहिर नरहने पड़ाई विचाई मां छाडने इस्तेती ड्राप आउट उने अवस्ता लाई नियंत्रन गरने तथा सवय लाई गुणस्तरिय शिक्ष्या को पाउज वित्रल्यावने कारेक्नम अगी बड़ाई ने छा पुर्भादार आयो जनायको पैचान देखी अन्ते सम्मका सवय चल्णमा सम्मनोय गरन सुरत को कुषल र दक्षय उपयव गरन दोरो पना अटाउनर संबद्ध निकाय अरुकु जिम्मेवारी इस्पष्ट गरी सवय प्रकार का सार्भजनिक पुर्भादार एकिक्रित अ प्रणाली को बिष्टार बिद्धुतिये सवारी साधन को प्रयोग लाई पुर्शान गरने तथा बचत हुने बिद्धुतिये बिद्धुत छिमे की मुलुक अरुमा निर्यात को ब्यवस्ता करी नेचा। बिद्ध को पुर्वसुचना प्रणाली को बिकास बिद्ध संबंधी जन्चेत्ना अईविर्धिमा जोड दिये नेचा। बिद्ध बाटविस्थाफित परिवार लाई उपयुकत वशुवास को बिवस्ता, जोखिम युकत वश्तियर को शुरक्षित इस्तान अंतरन। एकिगृत बस्तिको विकास र फुष्ले छाय का भवन का छाना जस्ता पाताले प्रसितापन गरने निती लाई निरंतरता देनेचा। बंडड़ेलो लगायत बिपत्ती अरुको शामना गरना साधन सुरत को प्रवंद गरिनेचा। नेपाल को प्रकृति, संस्कृति, पर्याबरन र सामाजिक जिवन लाई प्रवर्दन गर्दै आकर्षक परेटन गंतब्य बनाउने निती लिए नेचा। नेपाल को सब्वेता संस्कृतिक कला साहित्य, भाषा रहन सन, चाडपर्व, रितिरिवाज, परंपरार, बेश वुशा इवं प्राकृतिक तथा संस्कृतिक संबद दलाई शफ्प पावर को रुपमा विश्व सामू प्रस्तुत गरिनेचा। नेपाल का इमस्रंखला पारिष्थितिक प्रडाली र बन जंगल ले जलबायू अनकुलन र बातावरणिय शंतुलन मा पुर्यायको बिशिष्ट योगदान तथा, कारवन उत्सर जन्मा नगन्य भुमिका हुदापने नेपाल ले अशंतुलित रुपमा भोगन परेका प अधिक्तम स्रोत्र शायोग परिचालन गरन पहल गरिनेशा। निरोगी नेपाल निर्माण का लागी सरल, शुलब, गुणस्तरिय, स्वास्त शेवाम पोच बढ़ावने गरी, स्वास्त पुर्वादार जन्शक्ति विकास गरिनेशा। स्रमक को उत्वादकात्थो ऐवरिद्धी रुझा कालेन रोजगारी सुनेशित गरन बहुशिप योक्त जन्शक्ति उतपादन गरने नितिलेनेशा। स्रम्भजार को मागवणोशार को जन्शक्ति उतपादन गरनेशा। अनात बालवालिका लगायत अशाहायर सारा वेन नागरिकलाई अविवाग बत्तु र सारा पर्दान गरिनेशा। सवय नागरिकलाई मनु मानवोचीत जिवनेयापन शुनिश्चीत गरिनेशा। योगदानमा आदरेग शामजिक सुरक्षय युजनाको दायरा बिस्तार गरदै लगी नेशा. lowingenk उत्तरदाई शासन बिवस्तालाई शस्तागद गरदै लगी नेशा. जेश्ट नागरिक मा रहेको ज्यान शेपर अनुबब पुस्थांतरन र अस्थांतरन गरन इस्तानिय तामा जेश्ट नागरिक मिलन केंद्र संचालन गरेनेशा अपंगता वायका बेक्तियरुको हकित र अधिकार सम्रक्षन गर्दै शिक्ष्या, स्वास्त, रोजगारी लगायत का अन्य शेवासु विदालाई अपंगता मैत्री बनाईनेशा युवा शक्ति लाई सदवय उत्साई परिवर्तन का संभाग र वविश्य परति आशावादी शक्ति का रुपमा परिचालन गर्ने नितिली नेशा युवा अरुमा शोयम सेवी संस्कृति को विकास गरी मानवेश्यवा, विपत वेवस्तावन रा आपत कालिन अवस्तामा परिचालन गरिनेशा आमनागरिक लाई सारिरिक तथा मानसिक श्वास्त सुधार का लागी खेलकुत सारिरिक ब्यायम योग तथा ध्यान को अभ्यास गर्न अई उत्परेद करेने चांग पुल्ण सरकार को अवदारना मनिती तथा कारेक्रम कारेनुएंज शेवा प्रभा गर्न शक्षम राज्ये सम्मेंत्र को निर्मान गरिने चांग राजनिती र प्रशासन बेच शम्मनोय निश्पक्षता ततस्तार अहस्तचेव को संस्कृती विकास गरिने चांग ब्रश्ट चार विरुद्ध सुन्ने सहन शिल्ता को प्रतिवद्धता लाई निरंतरता दिने चांग शेवा का शेत बेपत्ता पारियका ब्यक्तिको सान्मिना आयोग बाट पीडित परिशय प्रत्र प्राप्त ब्यक्ति अरुलाई शौलियत तथा शुविदा उपलब्द गराईनेश लोग तंत्रका योद्धा हरुको अविलेखी करन रशम्मान को कारेकरम लाई निरंतरता देनेश शान्ति सुरक्षय लाई प्रभावकारी बनाई आम नागरिकर संपत्तिको सुरक्षय प्रत्याबुद गरिनेश राष्ट्रिय सुरक्षय रप्रतिरक्षय प्रणाली लाई सबल बनाई नेश शीमा चेत्रका थौप इस्तान अरुमा शास्त्र प्रारी बोलको बोर्डर आउटपोस्ट इस्तापना गरिनेचा अवाईत था इस्तल मार्गबाट आवज्जाद गर्ने बिदेशी नागरिको अबिलेक बेवस्तित गरिनेचा शुरक्षय कर्मी अरुका समस्या समाधान मा विशेश ड्यान देईनेचा नेपाल को अंतराष्ट्य सम्मंद प्राष्ट्य हित पारस्परिक लावर शम्मान अंतराष्ट्य पर्तिवद ता तथा दाइत तोर नियायमा आधायत हुनेचा नेपाल को रास्ट्रे हेतलाई के अंदर मा राकी शारवाम समान्ता विश्वास समधारी र सहकार्य का आधार्मा शिमेकी तथा मित्राष्टार समय सम्दध सुदेर्ड मनाईने चा अधियासिक संधी नक्षा तथे तथा प्रमाण का अधार मा कुटने तिक माध्यम बात मित्राष्ट भारत संग को शिमा संबंदमा बांकी रहे का रशमय समय मा उटने विशेयर लाई समाधान गरिने चा नेपाल को कनेक्टिविटी र व्यफार विश्तार लाई शगाव फुगने गरि सार्क, बेम्स्टेक, बीवाईयन जस्ता छेत्रिय मंच अरुमा शक्रिय भूमिका खेलिने चा विश्व शांती स्तापनामा योगदान पुरेवन, समान चासोर रहित का विशायमा स्वाकारी गरन, विश्व व्यापी महत्तो का विशायर मा रास्टे हित अनुकुल होने गरि भूमिका निर्वाई गरन, एबम आर्थिक सामाजिक विकासमा स्वायक परिचान गरन, सन्य विश्व शांती स्तापनार परियाबरेणिय शंतुलन कायम राखन, पुरेयको अतुलने योगदान विश्व सामु इस्ताबित गरन, एबम शम सामाइक चासोर साजा हित का विशायमा विचार विमर्शर चलफल गरन, अंतरास्ट्रे इस्तर को सहर माता संबाद लाई उप परिवर्तन संबंदी विशायमा संबाद को आयो जन गरने ने चा, आगया मिया आर्थक बर्शमा गरने कारेक्ण मेरू इने निदियरू को आधार मा अर्थमंत्रिको बजेट बक्तबे मारफत सार्बजनेक गरने चा, आधरने दिदिवाई नी तधा दाजवाई अरू, ल लूग तंत्र मा आस्वामति रामद बिंचताव्य शुबाबाविक। तर अशामति लाई ऐवियक्त ैों दिने चेलेों, लूग तंत्रे राम में मत्र 01th 01th 01 21st स्थाविद गारां उसान। लोग तंत्र र शिर्द ब decorating के लुगित्वता. आम्रा ऐसामतीको शमाधान खोजने आमी आफऐले बनाय को संभिदान बिद्धेवानचान आमी आफऐले इस्तावित गरेका संभिदानिक संस्तारू बिद्धेवानचन तिने अरुमा थी विश्वास गरियो बने रव, तिनलाई बलियो बनाईयो बने मात्राई लोगतंत्र सुधरेड़ोने चा शामानने वेलामा पनी मुलुक मा, मुलुक का प्रमुक शक्ति अरुबीच नियुनतम संबाद संबदारी जे साह कारिय अपेक्से दोंचा चन सिंगु विश्व संगे आमी पनी माहमारी का बिरुद्द कठीन लडाई लडी रेको एस गडी मा तर राजनितिक दल रर समाज का सवई पक्षवेज संबाद संबदारी जे साह कारिय जने आवसेक्ष तिक्तता तनावर विवाजनले छेनिक तुष्टीत देला तर कालांतर में यसको मुल्ले आमीले मंगो गरी चुका हुनु पर्णे हुँँच तेसेले मपुना एक पल्ट मुलुका सवई राजनितिक दल रर पक्षिय अरुलाई आफना अशवमतिय रुलाई मर्यादित वेवस्तीत र बीदी संब डंगले अगाली बढ़ा हुनार तिक्तता तनावर विवाजनका गतिविदिवाट मुक्ता हुना आगरा गर्दाशु गुर्णामा आमारी लगायत आज आमीले जेली रहेको कठीन समय अबस्या अन्ता होने चा एशका विरुद्ध आमी सबय जुठुम शबयमा तन्यवाद र धरे धरी शुब कामना तन्यवाद